नमस्कार, मैं हूं संदीप ग्रोवर और Money9 के खास वीकली शो कंपनीनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कंपनीनामा में हम आपको कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी कारोबारी हफ्ते की बड़ी खबरों के साथ साथ विवादों से जुड़ी खबरों से भी अपडेट करवाते हैं। आइए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी खबरों आपको बताते हैं। पहली खबर का रुख कर लेते हैं। टाटा समूह ने अपने एयरलाइन कारोबार के मेगा मर्जर की प्रक्रिया को शुरू कर दिया है, जैसा कि हमने आपको एपिसोड नंबर 40 में बताया भी था। इस प्रक्रिया के तहत टाटा सन्स की तीन एयरलाइन इकाइयों के कारोबार को Air India के साथ जोड़ दिया जाएगा। इन तीन इकाइयों में विस्तारा, एयर एशिया इंडिया और Air India एक्सप्रेस शामिल हैं। इस प्रक्रिया को विस्तारा में जेवी पार्टनर सिंगापुर एयरलाइंस यानी एसआईए के साथ कई दौर की चर्चा के बाद शुरू किया गया है। ये प्रक्रिया पूरी होने पर विमान संख्या और मार्केट शेयर के हिसाब से Air India दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। मर्जर की इस प्रक्रिया को लेकर औपचारिक ऐलान अगले एक हफ्ते में होने की उम्मीद है। विस्तारा को ऑपरेट करने वाली टाटा सिंगापुर एयरलाइंस को बहुत जल्द Air India के साथ जोड़ा जाएगा और इस प्रक्रिया में करीब एक साल का समय लगेगा। एसआईए को टाटा एसआईए एयरलाइंस में उनचास फीसदी हिस्से के बदले मर्जर के बाद Air India में 20 से 25 फीसदी की छोटी हिस्सेदारी मिल सकती है। आपको बता दें कि इस महीने की शुरुआत में टाटा समूह ने एयर एशिया से एयर एशिया इंडिया की बाकी बची करीब सवा सोलह फीसदी हिस्सेदारी खरीदकर एयर एशिया इंडिया और Air India एक्सप्रेस के विलय की शुरुआत कर भी दी है। इसके अलावा दूसरी खबर में यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ने पैसेंजर्स को 12.15 करोड़ डॉलर के रिफंड देने में देरी के चलते Air India पर 14 लाख डॉलर का जुर्माना लगाया है। रिफंड देने के लिए Air India को सात महीने का समय दिया गया है, पर Air India का कहना है कि इस रकम में से निन्यानवे फीसदी का भुगतान ऑलरेडी हो चुका है। दूसरी खबर, देश की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज यानी RIL को चेन्नई तमिलनाडु में देश का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क यानी एमएमएलपी बनाने का ऑर्डर मिला है। Ministry of road transport and highways यानी एमओआरटीएच के मुताबिक एक सौ चौरासी एकड़ में फैले इस एमएमएलपी को 1424 करोड़ रुपए के खर्च से बनाया जाएगा। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप यानी पीपी के तहत बनने वाले इस प्रोजेक्ट के लिए RIL ने बोली जीती है, जिसमें कंपनी का खुद का सात सौ तिरासी करोड़ रुपए का निवेश होगा। केंद्र सरकार का अनुमान है कि इस प्रोजेक्ट का पहला चरण अगले दो साल में पूरा होगा। चेन्नई का ये एमएमएलपी चेन्नई पोर्ट से बावन किलोमीटर, एन्नौर पोर्ट से 80 किलोमीटर और कट्टुपल्ली एयरपोर्ट से सतासी किलोमीटर और दक्षिणी क्षेत्र में लॉजिस्टिक्स का केंद्र बिंदु होगा। 14 नवंबर को खबर आने के बाद RIL का शेयर करीब पौने एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। तीसरी खबर की ओर बढ़ते हैं जो कि टाटा समूह से ही जुड़ी है। टाटा समूह की एक और कंपनी जो कि होटल चेन चलाती है, Indian Hotels कंपनी लिमिटेड, जिसे हम आईएचसीएल के नाम से भी जानते हैं, उसने अपने लक्ष्य से छह महीने पहले कर्ज मुक्त होने का जो टारगेट है वो पूरा कर लिया है। इस साल की शुरुआत में पांच साल के लिए दोबारा एमडी और सीईओ नियुक्त हुए पुनीत छटवाल ने अप्रैल 2023 तक कंपनी के कर्जमुक्त होने की घोषणा की थी। 2021 की शुरुआत में इस कंपनी पर 3100 करोड़ रुपए और दिसंबर 2021 तक 1905 करोड़ रुपए का कर्ज था। अप्रैल 2023 तक कंपनी पर बस एक एनसीडी का भुगतान बकाया है, जिसे क्यूआईपी की रकम में शामिल कर लिया गया है। कंपनी ने राइट्स इशू और क्यूआईपी के जरिए 4000 करोड़ रुपए की रकम जुटाई है, जिससे कंपनी नेट कैश पॉजिटिव हो गई है। 14 नवंबर को Indian Hotels का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। अगली खबर, Adani Group अब बैंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड यानी BIAL में हिस्सा खरीदने पर आंकलन कर रहा है। इसके लिए Adani Group की फेयरफैक्स के साथ भी बातचीत हुई है, जो BIAL में चौवन फीसदी हिस्सा होल्ड करती है। Adani Group की AIA यानी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के तेरह फीसदी हिस्से को खरीदने पर नजर है। BIAL में सीमेंस प्रोजेक्ट वेंचर्स का बीस फीसदी और KSIIDC यानी Karnataka state industrial and infra development corporation का तेरह फीसदी हिस्सा है। पांचवी खबर, फूड डिलीवरी कंपनी Zomato को लेकर इस हफ्ते दो खबरें आई हैं। पहला ये कि कंपनी के न्यू बिजनेसेस के हेड राहुल गंजू ने इस्तीफा दे दिया है। हैरानी की बात यह है कि करीब तीन महीने पहले यानी अगस्त 2022 में ही गंजू को ये पदभार सौंपा गया था। इससे पहले अक्टूबर 2020 से वो फूड डिलीवरी सेगमेंट के को सीईओ थे। इससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि छोटी अवधि में ही ये कंपनी से दूसरे बड़े अधिकारी का इस्तीफा है। पिछले हफ्ते ही इंटरसिटी लेजेंड सर्विसेज के हेड सिद्धार्थ जवार ने भी कंपनी को छोड़ने का फैसला लिया है। दूसरी खबर यह है कि 24 नवंबर से कंपनी यूएई में अपने फूड ऑर्डरिंग सेवा को बंद करने जा रही है। Zomato का ऐप इस्तेमाल करने वाले यूजर्स को ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग कंपनी तलाबत पर रीडायरेक्ट किया जाएगा, क्योंकि 2019 में Zomato ने अपने यूएई के फूड डिलीवरी कारोबार को इस कंपनी को बेच दिया था। 14 नवंबर को Zomato का शेयर करीब पौने पांच फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। छठी खबर, आदित्य बिरला कैपिटल की बैकिंग वाली बिरला सन लाइफ इंश्योरेंस और जापान की निप्पॉन लाइफ की मर्जर को लेकर चल रही बातचीत असफल रहने की रिपोर्ट सामने आई है। दरअसल रिलायंस कैपिटल की ओर से समर्थित Reliance Nippon life insurance limited यानी RNIL में निप्पॉन लाइफ ने अपनी मौजूदा उनचास फीसदी हिस्सेदारी को कम करने से इनकार कर दिया है। बिरला सन लाइफ इंश्योरेंस और रिलायंस निप्पॉन लाइफ इंश्योरेंस की मर्जर के लिए बातचीत चल रही थी, जिसके बारे में हमने आपको पिछले एपिसोड में बताया भी था। पर इस मर्जर के बाद निप्पॉन लाइफ का हिस्सा घटकर दस फीसदी के नीचे आ जाता और इस हिस्सेदारी के साथ साथ गवर्नेंस राइट जाने में निप्पॉन लाइफ खुश नहीं थी। आपको बता दें कि दिवालिया प्रक्रिया के तहत रिलायंस कैपिटल और उसकी सब्सिडरी कंपनियों के लिए बोली लगाने की आखिरी तारीख अट्ठाईस नवंबर है। सातवीं खबर, 14 नवंबर को देश की दो दिग्गज आईटी कंपनियों एल एंड टी इन्फोटेक और माइंडट्री का मर्जर पूरा हो गया है। दरअसल इस मर्जर को एनसीएलटी से मंजूरी मिल गई है, जिससे शेयरधारकों और रेगुलेटर से जुड़ी सभी मंजूरियां लेने की प्रक्रिया पूरी हो गई है। इस मर्जर के बाद नई कंपनी का नाम LTIMindtree होगा और मार्केट कैप के लिहाज से ये देश की पांचवी सबसे बड़ी आईटी कंपनी बन गई है। मर्जर के तहत माइंट्री के शेयरधारकों को हर 100 शेयरों के बदले में एल एन टी इन्फोटेक के तिहत्तर शेयर मिलेंगे। इस मर्जर के लिए शेयरधारकों की योग्यता को निर्धारित करने के लिए 24 नवंबर रिकॉर्ड डेट तय की गई है। मर्जर के बाद नई इकाई में पेरेंट कंपनी एल एन टी का आ, करीब पौने उनहत्तर फीसदी हिस्सा होगा। इस मर्जर की घोषणा मई 2022 में की गई थी। 15 नवंबर को खबर आने के बाद एल एन टी इन्फोटेक और माइंट्री के शेयर आधा से पौने दो फीसदी की कमजोरी के साथ बंद हुए थे। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। लो कॉस्ट कैरियर SpiceJet को लेकर दो खबरें आई हैं, एक अच्छी एक बुरी। बुरी खबर यह है कि वित्त वर्ष 2023 की दूसरी तिमाही में SpiceJet का घाटा उनचास फीसदी बढ़कर 838 करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। स्टैंडअलोन आधार पर कंपनी का घाटा बाजार के 614 करोड़ रुपए के अनुमान से ज्यादा है और रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है। फॉरेक्स घाटे, ऊंची फ्यूल कीमतों और प्राइसिंग कैप के चलते कंपनी के घाटे में वृद्धि हुई है। दूसरी तिमाही में कंपनी को 260 करोड़ रुपए का फॉरेक्स घाटा हुआ था और एटीएफ खर्च लगभग दो गुना बढ़कर 1226 करोड़ रुपए पर रहा है। यही नहीं, कंपनी की आय भी अनुमान से कम रही है और नेटवर्थ निगेटिव 5,910 करोड़ रुपए पर है। निगेटिव नेटवर्थ का मतलब यह है कि कंपनी की देनदारियां कंपनी की कुल संपत्तियों के मुकाबले अधिक है। 15 नवंबर को SpiceJet का शेयर मामूली गिरावट के साथ बंद हुआ था, पर अच्छी खबर यह है कि कंपनी के सीएमडी अजय सिंह के मुताबिक अगले कुछ हफ्तों में कंपनी को ईसीएलजीएस स्कीम के तहत अतिरिक्त 900 से 1000 करोड़ रुपए की रकम मिलने की उम्मीद है। 16 नवंबर को करीब ढाई फीसदी के साथ ढाई फीसदी की बढ़त के साथ ये स्टॉक बंद हुआ था। नौवीं खबर, रिपोर्ट्स के मुताबिक महिलाओं के कपड़े बनाने वाली कंपनी TCNS Clothing के प्रमोटर का हिस्सा खरीदने के लिए कई कंपनियां दौड़ में शामिल है। इन कंपनियों में Nykaa, Trent, AB fashion, Reliance retail के अलावा टीपीजी कैपिटल और एडवेंट इंटरनेशनल जैसी पी फर्म्स भी शामिल हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक TCNS Clothing में पी फर्म टीए एसोसिएट के करीब उनतीस फीसदी हिस्से के लिए इन कंपनियों ने दिलचस्पी दिखाई है। इस सौदे में हो सकता है कि प्रमोटर भी कुल बत्तीस फीसदी में से आंशिक या अपना पूरा हिस्सा बेच सकते हैं। TCNS Clothing के पोर्टफोलियो में विशफुल, जो कि एक हाई एंड ब्रांड है, इसके अलावा डब्ल्यू और एलिया और इलेवन जैसे ब्रांड्स भी शामिल हैं। 16 नवंबर को TCNS Clothing का शेयर साढ़े आठ फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। दसवीं खबर, क्लीन मोबिलिटी से जुड़े कारोबार को बढ़ावा देने के लिए मुरुगप्पा ग्रुप की subsidiary company Tube Investments of India यानी टीआईआई अगले महीने अपना दूसरा ईवी प्रोडक्ट लॉन्च करेगी। दिसंबर तक ये company electric heavy commercial vehicle यानी लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। इससे पहले सितंबर 2022 में इस कंपनी ने मॉन्ट्रा ब्रांड के तहत इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर लॉन्च किया था, जिससे इस ग्रुप की ईवी सेगमेंट में एंट्री हुई थी। एपिसोड नंबर 38 में हमने आपको इस खबर के बारे में जानकारी भी दी थी। शुरुआत में हर महीने 30 से 50 ई ट्रक बेचने की इस कंपनी की योजना है, जब तक डिमांड बढ़ नहीं जाती। कंपनी की ई ट्रक बनाने के लिए मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की भी योजना है। 16 नवंबर को जब यह खबर आई तो ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स ऑफ इंडिया का शेयर दो फीसदी से ज्यादा की मजबूती के साथ बंद हुआ था। ग्यारहवीं खबर, विमान संख्या के हिसाब से देश की सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी IndiGo ने कार्गो कारोबार में एंट्री ले ली है। इसके लिए कंपनी ने 15 नवंबर को दिल्ली और मुंबई के बीच पहली उड़ान भरी थी। कार्गो कारोबार के लिए कंपनी अपना एक ए थ्री ट्वेंटी वन पैसेंजर विमान ही कन्वर्ट कर रही है। शुरुआती उड़ानों में एक तरफ 20 टन से ज्यादा का पेलोड कैरी किया जाएगा। कंपनी के मुताबिक इस साल के अंत तक दूसरा ऐसा विमान भी मिल जाएगा जिसे अंतर्राष्ट्रीय रूट पर लगाया जाएगा। इन विमानों से अधिकतम 27 टन तक का पेलोड कैरी किया जा सकेगा। 16 नवंबर को खबर आने के बाद IndiGo का शेयर करीब डेढ़ फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। तो ये थी इस हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है। ये खबरें इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन खबरों का शेयरों की कीमतों से सीधा वास्ता है, जिससे आपका फायदा और नुकसान दोनों जुड़े हुए हैं। आइए ऐसी खबरों पर ही नजर डालते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन द रडार में, और पहली खबर का रुख कर लेते हैं। मेटल और माइनिंग क्षेत्र की दिग्गज कंपनी Vedanta अब इलेक्ट्रोस्टील स्टील्स को बेचने पर विचार कर रही है। इस कंपनी को बेचने के लिए Vedanta ने Tata steel, JSW steel, JSPL, Arcelor Mittal Nippon steel यानी AMNS जैसी स्टील कंपनियों और कुछ चुनिंदा फाइनेंशियल इन्वेस्टर्स को भी अप्रोच किया है। जून 2018 में यानी करीब चार साल पहले Vedanta ने 5,320 करोड़ रुपए में इलेक्ट्रोस्टील को दिवालिया प्रक्रिया के तहत खरीदा था और स्टील कारोबार में एंट्री की थी। माना जा रहा है कि ये कंपनी इलेक्ट्रोस्टील स्टील्स में अपनी साढ़े पचानवे फीसदी हिस्सेदारी को बेचने के लिए अपनी खरीद भाव से करीब दो गुना भाव यानी साढ़े दस से बारह हजार करोड़ रुपए की मांग कर रही है और इस डील के जरिए स्टील कारोबार से बाहर निकलने की तैयारी में है। दरअसल इस डील के जरिए Vedanta अपने माइनिंग और इंडस्ट्रियल के कोर कारोबार पर फोकस के अलावा अपना कर्ज कम करना चाहती है। मार्च 2022 तक कंपनी पर करीब पौने बारह अरब डॉलर का कर्ज था। पंद्रह नवंबर को खबर आने के बाद Vedanta का शेयर करीब सवा एक फीसदी चढ़कर दिन की ऊंचाई के आसपास जाके बंद हुआ था। दूसरी खबर, ब्रिटेन के सबसे अमीर कारोबारी घरानों में से एक हिंदुजा परिवार की राहें अब जुदा होने वाली हैं, क्योंकि 108 साल पुराने Hinduja Group के बंटवारे की डेडलाइन तय हो गई है। हिंदुजा भाइयों के बीच लंबे समय से चल रहे विवाद को लेकर हिंदुजा बंधुओं में सबसे बड़े छियासी वर्षीय श्रीचंद हिंदुजा के वकीलों ने हाल ही लंदन में एक अदालत को बताया है कि परिवार 2014 के एक आपसी करार को समाप्त करने के लिए सहमत हो गया है, जिसको लेकर 30 जून 2022 को परिवार के बीच समझौता हुआ था।
रिपोर्ट्स के अनुसार इसी समझौते का के आधार पर नवंबर में ही पारिवारिक बिजनेस के बंटवारे को अंतिम रूप दे दिया जाएगा। अगर नवंबर महीने में बंटवारा फाइनल नहीं किया गया तो एक बार फिर ये मामला अदालत तक पहुंच सकता है। हिंदुजा परिवार के बीच जारी विवाद का कारण 2014 में हुआ एक पारिवारिक समझौता है, जिस पर चारों भाइयों ने हस्ताक्षर किए थे। हालांकि समझौते के कुछ सालों बाद ही सबसे बड़े भाई श्रीचंद हिंदुजा की बेटियों शानू और वीनू ने इस समझौते की वैधता को चुनौती दी थी और नवंबर 2019 से इस परिवार में कानूनी विवाद चल रहा है। इसके अलावा Hinduja Group की एक कंपनी अशोक लेलैंड पूंजी जुटाने के लिए अपनी ईवी सब्सिडरी स्विच मोबिलिटी में पंद्रह फीसदी तक हिस्सेदारी बेच सकती है। चौदह नवंबर को अशोक लेलैंड का शेयर तीन फीसदी से ज्यादा की मजबूती के साथ बंद हुआ था। तीसरी खबर, नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल यानी एनसीएलटी ने यूएस के food technology startup Perfect Day को Sterling Biotech का अधिग्रहण करने की मंजूरी दे दी है। यह मंजूरी दिवालिया कानून यानी आईबीसी के तहत दी गई है। अप्रैल में 548 करोड़ रुपए के रिजर्व प्राइस के मुकाबले परफेक्ट डे ने कर्ज में डूबी इस कंपनी के लिए 638 करोड़ रुपए की बोली लगाई थी। Sterling Biotech पर लेंडर्स यानी कर्जदाताओं का 8,100 करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज बकाया है। परफेक्ट डे Sterling Biotech में सीधी करीब चौहत्तर फीसदी हिस्सेदारी खरीदेगा और बाकी बचा हिस्सा पेरिया एलएलसी की ओर से खरीदा जाएगा। हालांकि Sterling Biotech को खरीदने के लिए कई सारे बिडर्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था, पर परफेक्ट डे और एसीजी एसोसिएटेड कैप्सूल ने ही इस कंपनी के लिए बोली लगाई थी। Sterling Biotech के गुजरात में दो और तमिलनाडु में एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ऑपरेट करने वाली ये कंपनी है। जून 2018 में आंध्रा बैंक को, जो अब यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है, की अर्जी के बाद दिवालिया प्रक्रिया इस कंपनी के खिलाफ शुरू की गई थी। चौथी खबर, Jet Airways की एसेट मोनेटाइजेशन योजना को एक बार फिर टाल दिया गया है। रेजोल्यूशन प्लान के फ्रेमवर्क को लेकर जालान कैलरॉक कंसोर्टियम और लेंडर्स के बीच गतिरोध यानी विवाद के कारण यह फैसला लिया गया है। इन एसेट्स में 11 विमान, जिसमें 5 बोइंग, 3 बोइंग 737 और 3 एयरबस ए थ्री थर्टी और विमान इंजन पुर्जे भी शामिल हैं। Jet Airways की निगरानी समिति या मॉनिटरिंग कमेटी ने प्लान को लगभग 90 दिनों के लिए टाल दिया है। आपको बता दें कि संपत्ति की बिक्री के लिए अगस्त में बोलियां मंगवाई गई थी, जिसमें लगभग एक दर्जन बिडर्स ने भाग लिया था। पिछले महीने national company law appellate tribunal यानी एनसीएलएटी ने Jet Airways के नए मालिक जालान कैलरॉक कंसोर्टियम को एलिजिबल कर्मचारियों को प्रोविडेंट फंड और ग्रेचुटी का भुगतान करने का फैसला सुनाया था, जो कि लगभग 275 करोड़ रुपए का है। लेंडर्स या बैंक ये चाहते हैं कि इस अतिरिक्त रकम का भुगतान कंसोर्टियम करे, पर कंसोर्टियम इसके हक में नहीं है। 14 नवंबर को Jet Airways का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। पांचवी खबर, देश की सबसे बड़ी जीवन बीमा कंपनी LIC को लेकर इस हफ्ते दो अच्छी खबरें आई हैं। एक तो वित्त वर्ष 2023 की दूसरी तिमाही में कंपनी का मुनाफा करीब 11 गुना बढ़कर पंद्रह बावन करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। और दूसरा ये कि asset reconstruction company assets care and reconstruction enterprises यानी ACRE ने LIC से रिलायंस कैपिटल के 3,400 करोड़ रुपए के बॉन्ड खरीदने की पेशकश की है। एक्रे ने LIC को बकाया मूल रकम के 30 परसेंट भुगतान की पेशकश की है, यानी कि हर 100 रुपए बकाया रकम पर 30 रुपए का भुगतान किया जाएगा। करीब एक साल पहले एक्रे ने एक्सिस बैंक और एचडीएफसी को रिलायंस कैपिटल के कर्ज पर बकाया मूल रकम के 26 से 28 फीसदी का भुगतान किया था। जुलाई 2021 से लेकर अब तक रिलायंस कैपिटल के कर्ज को बेचने के लिए LIC तीन बार कोशिश कर चुकी है, पर तीनों बार नाकामयाब रही है। लेकिन इस बार ये कोशिश सफल हो सकती है, उसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि LIC ने स्विस ऑक्शन का ऐलान किया है और 25 नवंबर तक बोलियां मंगवाई हैं। स्विस ऑक्शन के तहत एंकर बिडर एक्रे को काउंटर ऑफर का मिलान करने का पहला मौका मिलेगा। 14 नवंबर को LIC का शेयर करीब 6 फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। अगली खबर, दिवालिया कंपनी HDIL के लेंडर्स ने कंपनी के छह प्रोजेक्ट्स के अलग अलग प्लान पर वोटिंग की है। स्टॉक एक्सचेंज पर हुए खुलासे के मुताबिक लेंडर्स ने प्रोजेक्ट बीकेसी और शहद महराल लैंड्स के लिए अदानी प्रॉपर्टीज के पक्ष में वोटिंग की है। इसके अलावा Dev land and housing private limited ने HDIL टावर प्रोजेक्ट को जीत लिया है। साथ ही ख्याति रियल्टर्स और दोस्ती रियल्टी के कंसोर्टियम ने मैजेस्टिक टावर्स, विस्परिंग टावर्स और प्रीमियर कुर्ला नाम के तीन प्रोजेक्ट्स को हासिल कर लिया है। HDIL के रेजोल्यूशन प्रोफेशनल यानी आरपी के मुताबिक चार वर्टिकल्स के लिए मिले रेजोल्यूशन प्लान कंप्लायंट नहीं थे, इसलिए एनसीएलटी में इनको लिक्विडेट किए जाने की मांग की जाएगी। इनमें Galaxy apartments, Paradise City, Virar land और बाकी बचा कारोबार शामिल है। कंपनी के प्रमोटर्स राकेश कुमार वाधवन और बेटे सारंग वाधवन के खिलाफ करोड़ों रुपए के घाटे से जुड़ी जांच चल रही है और इस घोटाले के कारण दो साल पहले पीएमसी बैंक डूब गया था। सातवीं खबर, मार्केट रेगुलेटर सेबी को RIL मामले में सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा झटका लगा है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने मार्केट रेगुलेटर सेबी की रिव्यू प्ली यानी समीक्षा याचिका की अर्जी को खारिज कर दिया है। ये याचिका 5 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट की ओर से सुनाए गए फैसले से जुड़ी थी, जिसमें करीब दो दशक पहले के स्टॉक अलॉटमेंट से जुड़े मामले में सेबी को कंपनी के साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स साझा करने का निर्देश जारी किया गया था। RIL के लिए ये डॉक्यूमेंट्स इसलिए जरूरी हैं क्योंकि इन डॉक्यूमेंट्स की मदद से कंपनी और उसके 107 प्रमोटर्स के खिलाफ उन्नीस सौ चौरानवे से 2000 के बीच अपने खुद के शेयरों की खरीद से जुड़े चल रहे मामलों में क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन से राहत मिल जाएगी। 16 नवंबर को RIL का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर बंद हुआ था। आठवीं खबर, ट्रिनिटी ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट मैनेजर्स यानी TAIML में उनचास फीसदी हिस्सा रखने वाली सिंगापुर की पायाश कैपिटल ने आर्सेलर मित्तल को श्रेय ग्रुप की दो दिवालिया इकाइयों के संभावित समाधान आवेदकों की सूची में शामिल किए जाने के फैसले को चुनौती दी है। पायाश कैपिटल का कहना है कि आर्सेलर मित्तल श्रेय ग्रुप की कंपनियों के लिए बोली नहीं लगा सकती है। श्रेय ग्रुप के एडमिनिस्ट्रेटर रजनीश शर्मा को एक चिट्ठी लिखकर पयाश कैपिटल ने आरोप लगाया है कि यह कदम TAIML को आर्सेलर मित्तल से अपने लगभग दस हजार करोड़ रुपए के दावे की वसूली करने में बाधित करेगा। आपको बता दें कि TAIML एक इन्वेस्टमेंट मैनेजर है जो श्रेय इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस की ओर से प्रमोटेड AIF funds को मैनेज करता है। साथ ही श्रेय इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस के एक्सचेंजेस को किए खुलासे के मुताबिक श्रेय इक्विपमेंट फाइनेंस के ऑडिटर ने 13,110 करोड़ रुपए के धोखाधड़ी के सौदों का भी पता लगवाया है। चलिए, ये थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए अब बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की स्टार्टअप अपडेट में, और सबसे पहले एक अच्छी खबर जान लेते हैं। अच्छी खबर ये है कि एक तरफ जहां रोज किसी न किसी स्टार्टअप की ओर से छटनी की खबरें आ रही हैं, वहीं दूसरी तरफ एक और एडटेक स्टार्टअप अपग्रेड की मार्च 2023 तक 1400 लोगों को भर्ती करने की योजना है। यही नहीं, नए लोगों को अकोमोडेट करने के लिए रोनी स्क्रूवाला की ओर से समर्थित स्टार्टअप ने बैंगलोर, पुणे, मुंबई और नोएडा में office spaces, online campuses, housing for learners, studios और ट्रेनिंग रूम्स के लिए 3,35,000 स्क्वायर फीट की नई लीज भी साइन कर ली है। दूसरी खबर, दुनिया के सबसे बड़े एडटेक स्टार्टअप Byju's के फाउंडर एंड सीईओ बायजू रविंद्रन ने एक स्टार्टअप इवेंट में उम्मीद जताई है कि वित्त वर्ष 2022 में स्टार्टअप की आय 3 गुना बढ़ेगी और पिछले साल के मुकाबले जो घाटा है वो भी आधा हो जाएगा। आपको बता दें कि वित्त वर्ष 2021 में इस स्टार्टअप ने 4,588 करोड़ रुपए का घाटा दर्ज किया था, जबकि आय 2,428 करोड़ रुपए पर रही थी। यही नहीं, हाल में इस स्टार्टअप ने 2,500 लोगों की छटनी की थी और साथ ही साथ इनके जो सीईओ हैं उन्होंने फुटबॉल स्टार लायनल मेसी की ग्लोबल एम्बेसडर के तौर पर नियुक्ति को भी डिफेंड किया है, ये बताकर कि ये फैसला 6 महीने पहले लिया गया था। अगली खबर, वित्त वर्ष 2022 ज्यादातर स्टार्टअप्स के लिए अच्छा नहीं रहा है। एक तरफ जहां इन स्टार्टअप्स को फंडिंग मिलने में दिक्कतें हो रही हैं, वहीं दूसरी ओर इनको अपने कर्मचारियों की छटनी भी करनी पड़ रही है। और तीसरा, ज्यादातर स्टार्टअप्स का बीते वित्त वर्ष में वित्तीय प्रदर्शन भी अच्छा नहीं रहा है। इस हफ्ते जारी नतीजों में तीन बड़े स्टार्टअप्स इलास्टिक रन, लीशियस और ब्लिंकिट के वित्त वर्ष 2022 के घाटे में तेज बढ़ोतरी हुई है। वित्त वर्ष 2022 में B to B online commerce platform Elastic Run का घाटा 101 करोड़ रुपए से करीब 4 गुना बढ़कर 373 करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। वहीं इस दौरान ऊंचे ट्रांसपोर्टेशन, कॉन्ट्रैक्ट और विज्ञापन खर्च के चलते ब्लिंकिट का घाटा 382 करोड़ रुपए से करीब पौने तीन गुना बढ़कर 1019 करोड़ रुपए रहा है। इसी तरह meat and sea food unicorn startup Licious का घाटा 370 करोड़ रुपए से करीब ढाई गुना बढ़कर 856 करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। चौथी खबर, न्यू बैंकिंग प्लेटफॉर्म ओपन को बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई से पेमेंट एग्रीगेटर के तौर पर ऑपरेट करने के लिए सैद्धांतिक मंजूरी मिल गई है। इससे पहले Infibeam, Innoviti, Razorpay, mSwipe, Stripe, Pine Labs और अन्य कंपनियों को भी ये लाइसेंस मिल चुका है। ओपन के को फाउंडर और सीईओ अनीश अच्युतन के मुताबिक ये लाइसेंस मिलने से हमें अपनी मौजूदा प्रोडक्ट कैपेबिलिटीज को बढ़ाने में मदद मिलेगी।
पांचवी खबर, पुणे के चार साल पुराने फिनटेक सात स्टार्टअप लेंट्रा ने सीरीज बी फंडिंग राउंड में छह करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व बेसमर वेंचर पार्टनर्स और एसआईजी वेंचर कैपिटल जैसे मौजूदा निवेशकों ने किया और इस राउंड में सिटी वेंचर्स ने भी हिस्सा लिया था। पर इस राउंड में कंपनी ने एक मौजूदा निवेशक एचडीएफसी ने अपनी आधी यानी कि आठ फीसदी हिस्सेदारी सड़सठ पॉइंट सात करोड़ रुपए में बेच दी है। इस रकम का इस्तेमाल प्रोडक्ट डेवलप करने, प्लेटफॉर्म को मजबूत करने के साथ साथ साउथ ईस्ट एशिया और यूएस जैसे देशों में विस्तार करने पर किया जाएगा। छठी खबर, the federation of hotel and restaurant associations of India यानी एफएचआरएआई ने मार्केट रेगुलेटर सेबी को एक चिट्ठी लिखकर OYO को अपना आईपीओ लॉन्च करने से रोकने के लिए कहा है। एफएचआरएआई ने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई ने हाल में अनफेयर बिजनेस प्रैक्टिसेस के चलते OYO पर जुर्माना लगाया था। हालांकि OYO का कहना है कि एफएचआरएआई सीसीआई के आदेश को गलत तरीके से पेश कर रहा है और सेबी को एफएचआरएआई की कार्यकारी समिति की बैठक से ध्यान भटकाने के लिए चिट्ठी लिखी गई है, जिसे एनसीएलटी ने अमान्य करार दिया है। यही नहीं, एनसीएलटी ने अदालत की निगरानी में एफएचआरएआई की एजीएम का भी आदेश जारी किया है। सातवीं खबर, ई मोबिलिटी आधारित ट्रांसपोर्ट स्टार्टअप यूलू ऑपरेट करने वाली यूलू बाइक्स ने अमेरिकी सरकार के डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन यानी यूएसडीएफसी से 90 लाख डॉलर का लोन हासिल किया है। बेंगलुरु के स्टार्टअप की रकम का इस्तेमाल अपने ग्रीन मोबिलिटी कारोबार के विस्तार पर करने की योजना है। 2017 में अमित गुप्ता की ओर से स्थापित यूलू अपनी इलेक्ट्रिक बाइक्स के जरिए ट्रेवलर्स को लास्ट माइल कनेक्टिविटी ऑफर करता है। साथ ही ये स्टार्टअप ईवी चार्जिंग और बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क भी ऑपरेट करता है। यूलू का दावा है कि अभी तक इसने अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के जरिए साढ़े सात करोड़ से ज्यादा ग्रीन डिलीवरीज पूरी कर ली हैं। आठवीं खबर, मुंबई के घोस्ट किचन्स ने बेंगलुरु की food tech firm Where's the Food को खरीदने की घोषणा की है। हालांकि इन दोनों कंपनियों ने डील की रकम का खुलासा नहीं किया है क्योंकि ये डील शेयर स्वैप के जरिए पूरी होगी। आपको बता दें कि Where's the Food IT company Capgemini के पूर्व अधिकारी की ओर से शुरू की गई रेस्टोरेंट चेन है। इस अधिग्रहण के जरिए गोस्ट किचन का अपने कारोबार को स्केल अप करने का लक्ष्य है। अगली खबर, content management platform Content Stack ने सीरीज सी फंडिंग राउंड में 8 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व जॉर्जियन एंड इनसाइट पार्टनर्स ने किया और इस राउंड में इल्यूमिनेट वेंचर्स ने भी हिस्सा लिया। कंटेंट स्टैक इस रकम का इस्तेमाल एंटरप्राइज कंपनियों को सपोर्ट जारी रखने के लिए करेगी। ये रकम कारोबार विस्तार और हैदराबाद, बेंगलुरु, पुणे, विरार, मुंबई में कर्मचारी जोड़ने पर भी किया जाएगा। कॉन्टेंट स्टैक सबसे बड़ी घरेलू सीएमएस है जो Chase, Holiday Inn, Levi's, Mattel, McDonald's, Mitsubishi और शेल जैसी ग्लोबल ब्रांड्स को रिप्रेजेंट करता है। दसवीं खबर, बेंगलुरु के health care startup Even health care ने अल्फा वेव और लाइट रॉक से डेढ़ करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। इस रकम का इस्तेमाल क्लिनिकल टीम के विस्तार और डायबिटीज, पीसीओएस यानी पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम और ओबेसिटी यानी मोटापा जैसे प्रिवेंटिव केयर इन कंडीशंस को बढ़ाने पर किया जाएगा। 2021 में इवन ने खोसला वेंचर्स के नेतृत्व में सीड फंडिंग राउंड के जरिए 50 लाख डॉलर की पूंजी हासिल की थी। चलिए, तो ये था बीते कारोबारी हफ्ते का कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत का पूरा अपडेट। उम्मीद है आपको कंपनीनामा का आज का एपिसोड पसंद आया होगा। आपको हमारा आज का ये शो कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक और अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें ताकि हम इस शो को और बेहतर बना सकें। तो अगले हफ्ते आपसे फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार।